दोस्तों आप जब भी थियेटर में मूवी देखने जाते हैं वहाँ पर आप पोपकोन जरूर खाते होंगे दोस्तों ये 10 रुपे में आपको इतने से पोपकोन मिलते हैं कि आप अकेले भी उसको नहीं खा पाते हैं वहीं दोस्तों आप घर पर 10-15 रुपे में इतने ज़्यादा पोपकोन बना सकते हैं कि आपका पूरा परिवार खा सकता है तो आज इस वीडियो में हम आपको घर पर पोपकोन बनाने का तरीका सिखाएंगे तो दोस्तों हम प्रेसर कुकर में पोपकोन बनाएंगे क्योंकि ये काफी जल्दी बन जाते हैं प्रेसर कुकर में तो सबसे पहले हमने प्रेसर कुकर को रख दिया है गेच्चुले पर अब हम इसमें डालेंगे ओईल तो यहाँ पर हमने थोड़ा ओयल डाल दिया है चलिए हम थोड़ा सा ओयल डालते हैं और इसके बाद हम ओयल को गर्म होने के लिए रख देंगे अब जैसी कि दोस्तों हमारा ओयल गर्म हो रहा है इसके साथ ही हमने लिया है मक्षा के दाने और इसमें हमने मिला रहा है मक्षन और थोड़ा सा नमक अब दोस्तों हमने इनको पहले से ये mix करके रख दिया है इसी के साथ हम इसमें थोड़ा सा healthy powder भी डालेंगे तो चलिए हम इसमें थोड़ा सा healthy powder भी मिला देते हैं तो यहाँ पर हमने healthy powder डाल दिया है अब दोस्तों हमें करना क्या होगा इन तीनों चीजों का हमें मिक्स करना होगा तो आप चम्मच की मदद से इसको मिक्स कर सकते हैं और इसके बाद जैसे की प्रेसर कुकर में हमारा ओल गर्म हो चुका है अब हम क्या करेंगे इन सबी चीजों को डाल देंगे pressure cooker में और हम इसको mix करने के बाद हम क्या करेंगे pressure cooker का ढखकन ढख देंगे तो चलिए हम इसको फटड़ से ढखकन को ढख देते हैं तो यहाँ पर हमने ढखकन को लगा दिया है तो जैसी कि अप दे सकते हैं हमारे popcorn बनकर तयार है और काफी असान तरीके से हमने आपको बनाने का तरीका भी सिखा दिया है आपको जादा लंबा समय भी नहीं लगा है तो दोस्तो इसी तरीके से आप घर पर popcorn बना सकते हैं तो एक बार आप इस वीडियो को देखकर इस recipe को देखकर जरूर ट्रेय करें और दोस्तों आपको जो थियाटर में popcorn मिलते हैं बिल्कुल सेम वह ही वाले आपको popcorn खाने को यहां पर मिल जाएंगे तो दोस्तों आपको इस वीडियो कैसे लगी आप मुझे नीचे comment करके जरूर पताएं आज की वीडियो में फिलाल इतना ही थेंक ये फोर वोचिंग